आखिरकार युक्रेन के राष्टुपती जैलेंस्की की मुराद पूरी हुई अमेरिका ने युक्रेन को अब तक का सबसे धाधार रतियार देने का अईलान कर दिया है युक्रेन अब मॉस्को के भीतर घुसका जोन से नहीं बलकि लडाकू विमान से हमला कर सकता है बाइडन पुशासन ने जैलेंस्की को एफ-16 फाइटर जेट देने का बड़ा फैसला ले लिया है और इसके बाद रूस में सेना के टॉप कमांडर्स की मीटिंग पर मीटिंग हो रही है पिन मांगे मिला परमाणू फांप सेलेंस्की के मुराद फूरी हो गई बाइडन ने अपना वादा पूरा किया कीव में उत्रेगा फाइटर जेट एफ-60 रूस की नाटो को धमकी महा युद्ध के माथे पर क्या एटम बम वाले कलंग का ठीका लगा है अगर नहीं तो क्यों बार बार बाइडन छेड रहे हैं परमाणू राद जैलेंस्की के पास एटम बम गिराने की थाकत वाला फाइटर जेट क्या यूपरेन के एएरफोर्स बेस की शोभा बढ़ाने के लिए अमेरिका यूपरेन को दे रहा है बिल्कुल नहीं तो अब इंतजार कीजे उस घड़ी का जब अमेरिका का पावरफुल लड़ाको विमान F-16 रूस की चोहत्ती को चीरते हुए मौसको में दाखिल होगा F-16 अगर होगा जैलेंस्की के पास तो फिर वो क्यों करेंट ब्रून पर विचार जैलेंस्की का ताजा काउंटर अटेक इस बात का ऐलान करता है कि योकरेंट अपनी धर्ती से सिर्फ रूस को भगाने के लिए ही नहीं लड़ रहा है अब वो क्राइमिया के लिए भी लड़ रहा है जिस पर रूस ने 2014 में कबजा कर लिया था फाइटर जेट एफ-16 देने का अमेरिकी प्रशासम ने एलान कर दिया है ये एफ-16 डेन्मार्क और नीदर लैंड्स की ओर से योकरेंट को भेजे जाएंगे अमेरिका कुल कितने एफ-16 फाइटर जेट योकरेंट को देगा इसकी संख्या साफ नहीं है पश्चिमी मीडिया में छपी रिपोर्ट के मताबिक एंखतरनाक फाइटर जेट विमानों को योकरेंट भेजने का मकसद रूस की सेनाओं के खिलाफ जंग में योकरेंट की हवाई सुरक्षा को मजबूत करना है ये हवाई सुरक्षा क्या सिर्फ डिफेंसी भी यानि रक्षाक मखोगी इसकी गैरंटी कौन देगा F-16 की शक्ती से लैस होने के बाद जेलेंस्की को काईदे में बांध कर रखना मुश्किल होगा ये खुद अमेरिका भी अब तक मानता आया था कि जेलेंस्की के बास लॉंग रेंज के हथियार होने का मतलब है वो रूस के भीतर घुस कर हमला करेंगे ना इस तरह के किसी हथियार को ये उक्रेन को दिये जाने के पक्ष में है कि उसकी क्षमतार रूस के भीतर घुस कर मार करने की हो लेकिन ये अमेरिका है वक्त के मुताबिक बात और जजबात बदलने में वक्त कितना लगता है अमेरिका अब जैलन्सकी को F-16 जैसे फाइटर जेट देने जा रहा है F-16 को स्क्रीन पर आपने भी कई बार ज़रूर देखा होगा लेकिन आज F-16 की ताकत की बात नहीं इसके कमजोरी भी करेंगे क्योंकि रूस के पास अगर इसका काट ना हुआ तो युद्ध हफते 10 दिन की बात है F-16 योक्रेन में लैंड होते ही सबसे पहले क्या होगा इसे स्क्रीन पर समझ की योक्रेन में एरफोर्स बेस पर F-16 लैंड करता है उसे ओर्डर होता है कि हमले के लिए मॉस्को कूच करना है कियू से मॉस्को की हवाई दूरी 879.7 किलोमीटर है प्राइवेट जेट F-16 की स्पीड है 2000 किलोमेटर प्रति घंटा तो मॉस्को पहुंचने में इसे वक्त लगेगा आधे घंटे से भी कम मतलब 29 इनट में बारूद बिचाने का प्लैन पे यार हो जाएगा जेलन्सकी के पास देखते ही देखते मॉस्को तबा एक सवाल बहुत लाजबी है कि उस वक्त रूज का पाउरफुल डिफेंस सिस्टम S-400 क्या कर रहा होगा तो इसके लिए आपको F-16 की ताकत की थोड़ी और डिटेल देख रही होगी F-16 सिंगल इंजन सुपर सोनिक मल्टी रोल फाइटर एरक्राफ्ट है इसका इस्तिमाद अमेरिका की एरफोर्स करती है 1976 से तैनाती के बाद F-16 4600 एरक्राफ्ट अमेरिका तयार कर चुका है करीब 25 देशों में अमेरिका ये दिमान बेच चुका है F-16 को अमेरिका हवा में अपना मुक्ष हत्यार मांगता है क्योंकि इसमें न्यूक्लियर वार हेट वाली मिसाइले फित हो सकती है यही वज़ह है कि रूस मान कर चल रहा है कि अमेरिका यूक्रेन को परमाणू शक्ति से संपन्न बना रहा है हलाकि यह ठीक वैसा ही होगा जैसे रूस में बेला रूस में अपने यूक्लियर ट्रेक्टिकल वेपन टैनात किये और अमेरिका देखता रह गया अब बाइडन यूक्रेन में परमाणू हत्यार चलाने वाला विमान टैनात करेंग और पुतिन देखते रह जाएंगे अमेरिका के विदेश मंत्री एंटेनी ब्लेंकन ने डेंडमार्क और नीदर्लेंड के विदेश मंत्रियों को भी पत्र भीजा है ब्लेंकन ने दोनों को लिखा है योक्रेन को F-16 लड़ाकों विमानों को देने और योक्रेनी पालिकों के प्रशिक्षण के लिए अमेरिका का पूरा समर्थन जताने के लिए ये खट लिख रहा हूँ ये महत्तुपोन है कि योक्रेन इस समय अपनी संप्रभुता पर चल रहे है रूस के हमले के खिलाब खुद का बचाओ करने में सक्षम इन दोनों देशों में अमेरिका ने पहले से परमाडो बंब वाली मिसाइले तैनात कर रखी है इन मिसाइलों का मुँ मौसको की ओर ही है बोतेल, डैन्माक, नीदरलेंड्स दोनों पर हमले करने की धमकी देते रहते हैं लेकिन नैटो की थाकत पर इतराने वाले इन दोनों देशों की सेहत पर कोई असर नहीं होता डैन्माक और नीदरलेंडस एफ-16 लड़ाको विमानों की योक्रेन को सपलाई के पीछे दोनों देशों की कीव से बहुत कम दूरी है इसे मैप पर समझे डैन्माक से एफ-16 उड़ान भरता है तो उसे योक्रेन पहुंचने के लिए जर्मनी के वर्लिन का रूट लेना होगा जर्मनी भी नैटो का सदस्य है इसके आगे पोलन्ड है और पोलन्ड से सटा योक्रेन है मतलब पूरे इलाके पर अमेरिका के सैयोगियों का ही डंका है अब एफ-16 के नीदर लैंड वाले रूट को समझी है जिसका रास्ता भी बर्लिन से होकर गुजरता है इसके बाद पोलन्ड की सीमा आती है और फिर योक्रेन में लैंड है जैलन्स की कई महीनों से रट लगाए होए हैं क्यों उन्हें लड़ाकों विमान चाहिए वो विमान जो मॉस्को को करारा जवाब दे सके लेकिन बाइडन प्रशासन इसमें हील हवाला करता रहा अमेरिका की गूट नीती के मुताविक वो रूस से सीधा युद्ध से बचने की नीती को फॉलो करते हैं सवाल फिर F-16 अमेरिका के देने के बावच्योड रूस से अमेरिका की सीधी टक्कर नहीं होगी इस सवाल का जवाब F-16 यूक्रेन आने और उसके इस्तिमाल के बाद ही पता चलेगा उसके पहले F-16 को लेकर रूस में हो रही मीटिंग पर मीटिंग की डिटेल देख लीजिए रूस के विदेश मंत्री सर्गी लावरो ने कहा कि अगर अमेरिका अपने F-16 लड़ा को विमान यूक्रेन को देता है तो इससे संघर्ष और बढ़ेगा क्योंकि ये परमाणू हत्यार ले जाने में सक्षम है एटम बम की धमकी की शुरवात रूस नहीं की है पोतिन के बेहत करीबी और पूरो राश्टपती दिमित्री मेद्वेदेव तो कई बार ये कह चुके है कि हालात रूस के हाथ से निकलने की सूरत में उनके पास परमाणू बम गिराने का विकल्प खुला है पोतिन कई बार कह चुके हैं कि नैटो की दखल अंडाजी के चलते ही युद्ध लंबा खिंच रहा है लहाजा अब पोतिन क्या करेंगे जब जैलेंस्की के पास परमाणू बम वाली मिसाइल होगी दुनिया के सबसे बैतरीन एयरक्राफ्ट में से एक होगा F-16 कहा जा रहा है कि अमेरिका वाला F-16 युद्ध की दिशा और दशाद दोनों बदल सकता है लेकिन भूस का दावा है कि वो इसे काम्याब नहीं होने देगा रूस के कहने के पीछे का आधार क्या है कि आपको जरूर देखना चाहिए रूस ने दावा किया कि उसके लैपर टैंकों को तबाह किया है चैलेंजर टैंकों को बरबाद किया है और F-16 को भी नहीं छोड़ेंगे अब जरा अमेरिका के F-16 और रूस के सू-53 के बीच की तुलना देखिए कि कौन कितना शक्तिशाली है Su-35 सिंगल सीट ट्विन एंजन फाइटर जेट है F-16 सिंगल एंजन विबान है Su-35 लडाकों विबान सुपरसोनिक स्पीड से लंबी दूरी तक उडान भरने में सब्चम है F-16 भी सुपरसोनिक स्पीड से उडान भरता है Su-35 एक चौथी जेनरेशन का विमान है जो पांचमी पूरी की लडाकों तकनीक का इस्तिमाल करता है F-16 भी चौथी पीडी का विमान है जिसमें मॉडन तकनीक लगी है Su-35 अडवान्स एलेक्रोनिक वारफेर सिस्टम से भी लैस है F-16 के पास भी एलेक्रोनिक वारफेर की जानकारी होती है जब तक रूस अपने पांचमी पीडी के स्टेल्थ फाइटर जेट के उतपादन को शुरू नहीं कर देता तब तक सुकोई Su-35S के रूस के सबसे प्रमुक लड़ाकों विमान के रूप में काम करने की उम्मीद की है रूस का Su-35 भले ही एक स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं है लेकिन इसमें रूस को फिर से एक आधुनी के अर्पोर्स की महाशक्ति बनाने में मदद की है ये F-22 और F-35 जैसे पांचमी पीड़ी के स्टेल्थ फाइटर के साथ कितने प्रभाविध धंग से मुकाबला कर सकता है ये फिलहाल अभी साबित नहीं हो सका है Su-35S कई माइनों में राफाइल सहित दुनिया के सभी चौथी उड़ी के फाइटर जट से मीलों आगे है लिहाजा F-16 के यूक्रेन पहुंचने पर महायुद्ध का फैसला जमीन से आस्मान में शिफ्ट हो जाएगा F-16 की ताकत कितनी है इसकी दुनिया दिवानी है तुर्की के राश्रपती ने जब अमेरिका से F-16 मांगा तो बाइडन ने जवाब दिया कि राश्रपती अर्दुआन खामोश होगे ये दिलचस्प किस्सा आपको भी जानना चाहिए तुर्की ने F-16 के लिए कहा बाइडन ने कहा स्वीडन को नेटो सदस्य बनने के राह में रोड़ा बनना छोड़ते तुर्की मतलब मैसेज लाउट एंड क्लियर कि अमेरिका अपनी शर्तों पर ही किसी देश को F-16 विमानों की सप्लाई करता है जैलेंस्की के तूटे किले को बचाने के लिए बाइडन जो संभा होगा जरूर करेंगे और इसका नतीजा होगा कि पुतिन और गुस्सा होंगे युद्ध और भढ़केगा डेनमार्क और अमेरिका में कई महीनों से युद्ध के पाइलिटों को F-16 की ट्रेनिंग दी जा रही है महज दो दिन पहले ही युक्रेन के रक्षा मंत्राले की ओर से कहा गया कि 2023 में यानि इस साल F-16 फाइटर जेट किसी भी हालात में युक्रेन नहीं पहुँच रहा यानि इस बार का वसंत और सर्दी युक्रेन की सेना को बिना F-16 के ही लड़ना पड़ेगा लेकिन अब खबर आ रही है कि बस कियू में अमेरिका वाला विमान उतरने ही वाला है युद्ध के दौरान प्रोपेगंडा के तहट भी कई बार खबरे फैलाई जाती हैं ताकि दुश्मन देश धोखा खा जाए लेकिन पुतिन जैसे सिद्ध हस्त युद्ध के खिलाडी को चत्मा देना बहुत मुश्किल है पुतिन के दफ्तर तक वो फाइल पहुँच गई है जिस पर दस्तकत होते ही रूस F-16 से भेड़ने वाला अपना हथियार लॉंच करतेगा F-16 के आने का मतलब ये भी है कि युद्ध की उम्र खट चाहिए रूस और नैटो के सीधी टककर का एक ना एक दिन होना तै देख रहा है लेकिन ये टककर कब होगे या दोनों वक्त रहते टककर को टाल देंगे ये कैपाना मुश्किल है क्योंकि इस टककर में परमाणू बंब जरूर फटने वाले हैं इस परमाणू युद्ध की सूरत में कितनी मौते होंगी कितने लोग जखनी होंगे बता पाना मुश्किल है नियोयॉक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुटाबिक 24 परवरी 2022 से लेकर अब तक युद्ध में मौत और जखनी लोगों की संख्या है 5 लाग रिपोर्ट के मुटाबिक गूस की 1 लाग 20 हजार की सेना मारी गई 1 लाग 70 हजार की सेना बुरे तरह जख्मी होई है योकेन की अब तक 70 हजार सेना मारी गई है 1 लाग से 1 लाग 20 हजार के संख्या के बीच जवान जख्मी होए